हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर मुशर्रफ हुसैन आपका एक बार फिर से अपने इस चैनल पे स्वागत करता हूं। आज हम बात करेंगे एक ऐसी बीमारी के बारे में जो उन माँ-बाप के लिए बहुत ही बड़ी परेशानी का कारण बन जाती है जो अभी या तो बच्चे का प्लानिंग कर रहे हैं, जिनके घर में खुशखबरी आने वाली है, या जिनका अभी बच्चा बहुत छोटा है, यानी कि हफ्ते भर से कम दिनों का है। हम बात करेंगे दोस्तों neonatal jaundice के बारे में, यानी कि छोटे बच्चों के पीलिया के बारे में। ये ऐसी बीमारी है जो करीब सत्तर से अस्सी परसेंट बच्चों में डिलीवरी होने के या पैदा होने के 24 घंटे के अंदर अंदर डेवलप होती है और हफ्ते भर तक रहती है नॉर्मली। लेकिन अगर हफ्ते भर से आगे जाती है तो फिर ये ख़तरे की बात है। तो ये जानने के लिए कि इसके कारण क्या है, इसके लक्षण क्या होते हैं, इसके बचाव क्या होंगे, क्या वाकई ये ख़तरनाक बीमारी है जिसके लिए माँ बाप को बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत है, तो ये सब जानने के लिए दोस्तों आपको मेरे साथ इस वीडियो में आखिर तक बने रहना होगा। आइए हम बात करते हैं और शुरुआत करते हैं इस वीडियो के बारे में। दरअसल जो jaundice है, neonatal jaundice जो है वो दो तरह का होता है, जिसको हम एक को Physiological jaundice कहते हैं, दूसरे को पैथोलॉजिकल jaundice कहते हैं। Physiological jaundice ऐसी बीमारी होती है जो एक्चुअल में एक नॉर्मल फिनोमिना है बॉडी का और इसके पीछे कोई बीमारी कारण नहीं होती है। लेकिन जो पैथोलॉजिकल jaundice है उसके पीछे कुछ बीमारियां होती हैं, जैसे लीवर की कुछ बीमारियां होंगी, बच्चों की पैदाइश की कुछ बीमारियां हो सकती हैं, हाइपोथायराइडिज्म हो सकता है, लीवर ठीक से काम ना करे, ये बहुत सारे कारण हो सकते हैं जो पैथोलॉजिकल jaundice डेवलप करते हैं। लेकिन ये बहुत ही कम बच्चों में ऐसा होता है कि जिनमें पैथोलॉजिकल jaundice डेवलप हुआ हो या बीमारी के कारण jaundice डेवलप हुआ हो, मगर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। जो Physiological jaundice है वो होता क्यों है? एक्चुअल में जो बच्चे का अपना खून होता है, जिस जो बच्चे के खून के अंदर हीमोग्लोबिन होता है, जिसको हम fetal hemoglobin कहते हैं, तो जब बच्चा पैदा हो जाता है तो पैदा होने के बाद जो fetal hemoglobin है ये रिप्लेस करता है बच्चा अपने खून से, यानी कि adult hemoglobin से। तो जो वो पुराने वाला हीमोग्लोबिन था वो डिस्ट्रक्ट होता है, और जब वो डिस्ट्रक्ट होता है यानी कि टूटता है तो उसके बाद Serum Bilirubin बढ़ जाता है। Serum Bilirubin को हम पित्त कहते हैं, और जो खून में अगर इसका लेवल बढ़ जाता है तो जिसकी वजह से jaundice हो जाता है। दूसरा कारण ये हो सकता है कि जो लीवर का मेटाबॉलिक फंक्शन है अभी वो इमेच्योर हो, मगर इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। जनरली ये देखा गया है कि जो Physiological jaundice है वो सात दिन के अंदर अंदर सेटल हो जाता है, बट उसमें हाँ कुछ चीज़ों को ध्यान रखने की ज़रूरत होती है कि बच्चे को डेली सनलाइट में रखें, उसको डायरेक्ट सनलाइट एक्सपोजर दें। धूप में लिटाने से बच्चे की ये बीमारी जाती रहती है। बच्चे को बार बार दूध पिलाया जाए, जितना ज़्यादा बार बार दूध पिएगा बच्चा उतनी जल्दी से ये एक्सक्रीशन हो जाएगा Serum Bilirubin का पेशाब के रास्ते से।
लक्षण इसके क्या होते हैं? तो अगर ये Serum Bilirubin का लेवल दो मिलीग्राम पर डीएल से ऊपर चले जाता है तो लक्षण आने लगते हैं। और लक्षण क्या होते हैं कि जो स्किन का कलर है वो पीला होने लगता है। और जो सबसे आसान लक्षण है पहचानना, जो आँख का ये वाइट पार्ट है जिसको कंजक्टिवा कहते हैं, इसका रंग पीला होने लगता है। और जितना ज़्यादा इसका रंग पीला दिखता है उतना ही ज़्यादा Serum Bilirubin का लेवल ब्लड के अंदर होता है। तो अगर ये 16 मिलीग्राम पर डीएल तक Serum Bilirubin का लेवल है तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। सिंपली या तो धूप में रखने से बच्चे को इस बीमारी से बचा सकते हैं, या एक फोटोथेरेपी एक ट्रीटमेंट होता है, एक मशीन होती है जिसमें बच्चों को धूप की तरह से ही एक रोशनी दी जाती है, वो इसमें कारगर है इस बीमारी को कंट्रोल करने के लिए, ठीक करने के लिए। या अगर बहुत ज़्यादा लेवल बढ़ जाते हैं तो उसमें फिर ट्रांसफ्यूज़न या ब्लड ट्रांसफ्यूज़न की भी ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अगर ये लेवल इवन Physiological jaundice में भी अगर ये 18 मिलीग्राम पर डीएल से ऊपर हो जाते हैं तो बच्चों में जो kernicterus डेवलप हो जाता है, kernicterus पीलिया को ही कहते हैं, और जब ये kernicterus डेवलप होता है तो इससे kernicterus एनकेफेलोपैथी होने का डर रहता है। एनकेफेलोपैथी एक बीमारी होती है जो ब्रेन से रिलेटेड है, यानी कि दिमाग के जो फंक्शंस हैं वो ख़राब होने लगते हैं, तो बच्चों को दौरा भी आ सकता है, फिट्स पड़ने लगते हैं या दूसरी दिमागी बीमारियां डेवलप हो सकती हैं। तो अगर ये लेवल लेवल्स बढ़ने लगे Serum Bilirubin के, तो माँ बाप को ध्यान रखने की ज़रूरत है कि फटाफट उसका इन्वेस्टिगेशन कराएं कि इसका कोई और कारण तो नहीं है या पैथोलॉजिकल jaundice तो नहीं है, क्योंकि अगर पैथोलॉजिकल jaundice होगा तो उसका ट्रीटमेंट अलग तरीके से होगा। और यहाँ पे एक कॉज ऑफ कंसर्न होता है अगर पैथोलॉजिकल jaundice है, क्योंकि जनरली कुछ कॉन्जेनाइटल डिजीजेस या पैदाइशी बीमारियाँ बच्चे में अगर होती हैं तब ये पैथोलॉजिकल jaundice देखा गया है। जैसे या तो जो लीवर से बारीक बारीक नसें आती हैं और जो बाइल डक्ट जो गॉल ब्लैडर में आके जुड़ती हैं, यानी कि वहाँ से बाइल को या पित्त को लेके आती हैं लीवर से पित्त की थैली के अंदर, वो नसें ना बने या कम हो तो आगे की तरफ Serum Bilirubin या पित्त नहीं जा पाता और जो थैली में इकट्ठा होना चाहिए वहाँ पे नहीं आ पाता और ये ब्लड में मिल जाता है। या ये सब फंक्शन तो ठीक है, मगर उसके आगे एक जो नली होती है जिसको हम बाइल डक्ट कहते हैं, अगर वो बिलियरी आर्टेसिया हो जाए, यानी कि वो जो श्रिंक हो जाए, रास्ता पतला हो जाए और जो Serum Bilirubin इकट्ठा हुआ है गॉल ब्लैडर के अंदर वो आगे आंत की तरफ ना मूव हो और वो इकट्ठा होके पीछे की तरफ ब्लड में जाने लगता है, तो इसकी वजह से भी Serum Bilirubin के लेवल्स बढ़ जाते हैं। तो दोस्तों जो Physiological jaundice है उससे घबराने की ज़रूरत नहीं है माँ बाप को बिल्कुल भी, it's a normal phenomena, उसको आप नॉर्मली लें, हाँ ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर पैथोलॉजिकल jaundice है तो आपको समय रहते उसका इलाज करना ज़रूरी है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी भरा रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।